धोती सीताराम केसरी भी पहनते थे, धोती मल्लिकार्जुन खड़गे भी पहनते हैं। एक समय ऐसा भी था जब राजनैतिक गलियारों में बड़ी गूंजती थी यह कहावत, न खाता न बही, जो सीताराम केसरी बोले सो सही। सीताराम जी गांधी परिवार के पीढ़ीगत अति विश्वसनीय व्यक्ति थे, अति भरोसे के आदमी थे। इंदिराजी की रसोई तक उनकी पहुंच थी। राजीव जी उन्हें पितातुल्य आदर देते थे, सो सोनिया जी भी उन्हें पितातुल्य ही मानती होंगी, ऐसा मुझे लगता है। दिन फिरे और यही केसरी जी Sonia Gandhi को खलनायक नजर आने लगे। अब आई बारी केसरी जी को अध्यक्ष पद से हटाने के अभियान की। इटली के किसी राजप्रासाद में इस सीताराम नामक भूमिपुत्र को अध्यक्ष पद से भगाने की कूटरचना लिखी गई। इसके बाद जो हुआ वह बड़ा ही मार्मिक, दुखद व स्मरणीय है। चलिए इससे पहले हम आगे बढ़े, आपसे अनुरोध है देशहित में इस वीडियो को अधिक से अधिक शेयर करें, वीडियो को लाइक करना ना भूलें, कमेंट में अपने विचार और सुझाव जरूर दें। चलिए शुरू करते हैं। मल्लिकार्जुन खड़गे बड़ी ही कलात्मक शैली से धोती पहनते हैं, अच्छे लगते हैं। अब आप सोचेंगे कि यह खड़गे जी धोती कहाँ से बीच में आ गई, तो उत्तर है, ख्याल आया कि केसरी जी भी धोती पहनते थे। कांग्रेस अध्यक्ष पद से हटने के बाद सीताराम जी केसरी ने रोते हुए बताया था कि कांग्रेस अध्यक्ष पद से दबावपूर्वक उनका त्यागपत्र लिया गया। उन्होंने प्रेस से यह भी कहा था कि त्यागपत्र देने के बाद उनकी धोती खींचकर उन्हें bathroom में बंद कर दिया गया और फिर बाद में उन्हें कांग्रेस मुख्यालय से अपमानपूर्वक बाहर निकाला गया था। उनकी धोती के कुछ टुकड़े बाद में इटली की गलियों तक फैले हुए मिले थे। वैसे गांधी परिवार द्वारा घोर अपमान किए जाने की एक कथा धोती पहनने वाले प्रधानमंत्री नरसिंहाराव जी की भी है। उनके शव को कांग्रेस कार्यालय के बाहर घंटों प्रतीक्षा करनी पड़ी थी। उनका अंतिम संस्कार जबरिया ढंग से दिल्ली के राजघाट पर नहीं होने दिया गया था, जबकि पूर्व प्रधानमंत्री की अंत्येष्टि राजघाट पर होगी, यह परंपरा है। बाद में नरसिंहा जी की बेटी फूट फूट कर रोते हुए अपने पिता के शव को आंध्र के अपने गृहग्राम ले गई थी। भगवान करे पुनरावृत्ति न हो। वैसे खड़गे जी यथार्थपरक व्यक्ति हैं। उन्होंने कह भी दिया है, बकरा बकरीद में काटे जाने से बचेगा तभी तो मुहर्रम में नाचेगा। आइए बताते हैं क्या हुआ था चौदह मार्च उन्नीस सौ अट्ठानवे को, कैसे सीताराम केसरी की उतारी धोती और फिर Sonia Gandhi ने क्या किया।
बिहार के वरिष्ठ कांग्रेस नेता सीताराम केसरी उन्नीस सौ छियानवे से उन्नीस सौ अट्ठानवे तक इस पार्टी के अध्यक्ष रहे। केसरी महज तेरह साल की उम्र से ही स्वतंत्रता आंदोलन में हिस्सा लेने लगे थे। 1930 से 1942 के बीच सीताराम केसरी स्वतंत्रता आंदोलन में हिस्सा लेने के चलते कई बार जेल गए। साल 1973 में बिहार कांग्रेस समिति के अध्यक्ष बने और 1980 में कांग्रेस के कोषाध्यक्ष बने। उन्नीस सौ सड़सठ में सीताराम केसरी कटिहार लोकसभा सीट से सांसद बने। इसके बाद केसरी 1971 से 2000 तक पांच बार राज्यसभा के सदस्य चुने गए। गांधीवादी विचार के समर्थक सीताराम केसरी इंदिरा गांधी, राजीव गांधी और पीवी नरसिम्हा राव की सरकार में मंत्री भी रहे। इतना लंबे राजनीतिक अनुभव वाले सीताराम केसरी को बेरुखी के साथ पार्टी के अध्यक्ष पद से हटाया गया था। कहा जाता है कि Sonia Gandhi को कांग्रेस अध्यक्ष बनाने के लिए सीताराम केसरी के साथ बेहद खराब बर्ताव किया गया था। बारहवें लोकसभा चुनाव में कांग्रेस को देश भर में 142 सीटें आई थी। इस चुनाव में Sonia Gandhi ने 130 से ज्यादा रैलियों को संबोधित किया था। कांग्रेस अपनी पारंपरिक सीट अमेठी में भी चुनाव हार गई थी। इसके अलावा अर्जुन सिंह, नारायण दत्त तिवारी जैसे नेता अपनी अपनी सीटें हार गए थे। कांग्रेस के एक गुट ने इस हार ठिकरा सीताराम केसरी पर फोड़ दिया था। हैरत की बात यह है कि सीताराम केसरी ने पूरे चुनाव में एक भी रैली को संबोधित नहीं किया था। आरोप लगे कि सीताराम केसरी के कमजोर नेतृत्व के चलते पार्टी को Sonia Gandhi का फायदा नहीं मिल पाया। माना जाता है कि यहीं से पार्टी के कुछ नेताओं ने सीताराम केसरी को कांग्रेस के अध्यक्ष पद से हटाने की फाइल बनानी शुरू कर दी थी। पार्टी के अंदर कहा जाने लगा कि दक्षिण भारत के ज्यादातर कांग्रेसी नेता सीताराम केसरी से नाराज हैं। उनके हवाले से कहा जाने लगा कि सीताराम केसरी अंग्रेजी नहीं जानते हैं, इसलिए दक्षिण भारतीय नेता उनसे बातचीत नहीं कर पाते हैं। इसके अलावा सीताराम केसरी पर यह भी आरोप लगते रहे कि वह ब्राह्मण, राजपूत, भूमिहार जैसे उच्च जाति के नेताओं को वह पार्टी में खास तवज्जो नहीं देते हैं। माना जाता है कि उच्च जाति से आने वाले कई कांग्रेसी नेता सीताराम केसरी को अपना नेता ही नहीं मानते थे। यहाँ बता दें कि सीताराम केसरी पिछड़ी जाति से आते थे। बिहार में उनका परिवार तेली जाति से संबंध था।
सीताराम केसरी पर यह भी आरोप लगे थे कि वह समाजवादी विचारधारा को मानने वाले लालू प्रसाद यादव, कांशी राम और मुलायम सिंह यादव जैसे ओबीसी नेताओं के साथ गठबंधन करना चाहते थे, जबकि कांग्रेस का बड़ा तबका इसके खिलाफ था। सीताराम केसरी सार्वजनिक मंचों से कहने लगे थे कि साधारण परिवार से आने वाला और कम पढ़ा लिखा नेता भी कांग्रेस के अंदर सर्वोच्च पद पर पहुंचा है। यह बात गांधी परिवार खासकर Sonia Gandhi को खटकने लगी। माना जात है कि सोनिया समझ चुकी थी कि अगर सीताराम केसरी इस तरह की बातें लगातार कहते रहेंगे तो पार्टी पर गांधी परिवार की पकड़ कमजोर होती चली जाएगी। उस वक्त कांग्रेस के कद्दावर नेताओं में शरद पवार, ए के एंटनी और प्रणब मुखर्जी जैसे नेता भी सीताराम केसरी को कांग्रेस अध्यक्ष पद से हटाना चाहते थे। उस वक्त मीडिया में यह भी खबरें आई कि मुंबई के बड़े कारोबारियों ने साफ शब्दों में कह दिया है कि सीताराम केसरी कांग्रेस के अध्यक्ष पद पर रहे तो वे लोक चुनाव में पार्टी को सपोर्ट नहीं करेंगे। इन्हीं सब बातों के अलावा कुछ और मुद्दों को लेकर सीताराम केसरी को हटाने के लिए फाइल तैयार की जाने लगी। 14 मार्च उन्नीस सौ अट्ठानवे ही वह तारीख है जिस दिन कांग्रेस के नेताओं ने सीताराम केसरी को बेइज्जत किया और उन्हें पार्टी के अध्यक्ष पद से हटाया। 5 मार्च उन्नीस सौ अट्ठानवे को सीडब्ल्यूसी कांग्रेस कार्य समिति की बैठक बुलाई गई। इसमें फैसला लिया गया कि Sonia Gandhi पार्टी के कार्यों में ज्यादा सक्रिय हों और संसदीय दल का नेता चुनने में हेल्प करें। उस वक्त संसदीय दल के नेता सीताराम केसरी ही थी। प्रणब मुखर्जी ने कांग्रेस पार्टी के कानून में बदलाव कर तय कराया था कि पार्टी का नेता संसदीय दल का नेता हो सकता है, चाहे वह लोकसभा या राज्यसभा का सदस्य हो या नहीं। पार्टी में अपने खिलाफ इस तरह की गतिविधियों को देखते हुए 9 मार्च उन्नीस सौ अट्ठानवे को सीताराम केसरी ने कांग्रेस के अध्यक्ष पद से इस्तीफा दे दिया था। कुछ ही मिनट बाद उनका मन बदल गया और कहा कि उन्होंने केवल मंशा जाहिर की है, इस्तीफा नहीं दिया है। सीताराम केसरी ने तय किया कि वह एआईसीसी की आम सभा में कांग्रेस के अध्यक्ष पद की कुर्सी छोड़ेंगे। इसके बाद 14 मार्च उन्नीस सौ अट्ठानवे को सीडब्ल्यूसी से करीब 13 नेता प्रणब मुखर्जी के घर पर जुटे और सीडब्ल्यूसी की बैठक बुलाकर सीताराम केसरी को अपने इस्तीफे पर फैसला करने की मांग रख दी। 11 बजे सीडब्ल्यूसी की बैठक हुई। इसमें प्रणब मुखर्जी ने अपने भाषण में सीताराम केसरी के पार्टी के लिए किए गए कार्यों के लिए धन्यवाद कहा और कहा कि Sonia Gandhi पार्टी में अध्यक्ष पद संभालें।
इस बात पर सीताराम केसरी नाराज हो गए। महज आठ मिनट में ही केसरी ने बैठक स्थगित कर दी और हॉल से सटे अपने दफ्तर चले गए। मनमोहन सिंह के साथ कुछ और नेता उन्हें मनाने पहुंचे, लेकिन वह नहीं माने और दोबारा बैठक में नहीं आए। इसके बाद पार्टी के उपाध्यक्ष की अध्यक्षता में दोबारा बैठक शुरू की गई। यहां औपचारिक रूप से Sonia Gandhi को कांग्रेस का अध्यक्ष नियुक्त कर दिया गया। तत्काल सीताराम केसरी का नेमप्लेट उखाड़कर कूड़ेदान में फेंक दिया गया। इतनी बेइज्जती के बाद सीताराम केसरी 24 अकबर रोड को छोड़कर जा रहे थे, तभी उनकी धोती खींच ली गई और फिर जो हुआ वह शर्मसार करने वाला था। साल 2018 में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने छत्तीसगढ़ के महासमंद की रैली में कहा, देश को पता है सीताराम केसरी पीड़ित शोषित समाज से आए हुए व्यक्ति को पार्टी के अध्यक्ष पद से कैसे हटाया गया, कैसे bathroom में बंद कर दिया गया था, कैसे दरवाजे से हटाकर उठाकर footpath पर फेंक दिया गया था, मैडम सोनिया जी को बैठा दिया गया था। यह इतिहास हिंदुस्तान भली भांति जानता है। उनको मजबूरी में बनाया था, उसको भी वह दो साल झेल नहीं पाए। देश के प्रतिष्ठित स्वतंत्रता सेनानी और वरिष्ठ नेता के साथ पार्टी के अंदर ही हुए इस तरह के व्यवहार से कांग्रेस के कई कार्यकर्ता बेहद नाराज थे। पिछले दो लोकसभा चुनाव 2014 और 2019 में कांग्रेस का प्रदर्शन बेहद निराशाजनक रहा है। पार्टी जैसे तैसे 50 तक भी अपनी सीटें पहुंचा पाई है। इसके अलावा पार्टी देश भर में केवल छत्तीसगढ़ और राजस्थान में अपने बूते सरकार चला रही है। बिहार में महागठबंधन की सरकार के छोटे घटक दल हैं। हाल के चुनावों में लगभग हरेक में कांग्रेस की हार हुई है। पार्टी जी तेईस नेता Sonia Gandhi और rahulgandhi के नेतृत्व पर सवाल उठा चुके हैं। गुलाम नबी आजाद जैसे पार्टी के कई कद्दावर नेता पार्टी से अलग हो चुके हैं।